मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने कहा है कि अटल विहार योजना से जरूरतमंदों को किफायती दर पर आवास मिल सकेगा। योजना के तहत छत्तीसगढ़ गृह निर्माण मंडल द्वारा 1650 मकान बनाए जाएँगे। इसमें राज्य शासन द्वारा ईडब्ल्यूएस भवनों में अस्सी हजार रुपए और एलआईजी भवनों में चालीस हजार रुपए की सब्सिडी दी जाएगी। सभी के लिए आवास की परिकल्पना को साकार करने के उद्देश्य से मुख्यमंत्री ने आज अपने रायपुर निवास कार्यालय में अटल विहार योजना के तहत छत्तीसगढ़ गृह निर्माण मंडल की सात आवासीय परियोजनाओं का शुभारंभ किया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य सरकार के एक वर्ष पूरे होने जा रहे हैं और इस मौके पर राज्य सरकार द्वारा अटल विहार योजना प्रारंभ की जा रही है ताकि जरूरतमंदों को विशेष रूप से शहरी क्षेत्र के लोगों को किफायती दर पर मकान उपलब्ध कराया जा सके। मुख्यमंत्री ने बताया कि रायपुर, राजिम, धमतरी, दुर्ग, बालोद और बीजापुर जिले में ईडब्ल्यूएस, एलआईजी और एमआईजी श्रेणी के आवास बनाए जाएँगे। लगभग 300 करोड़ रुपए की लागत की इस परियोजना के तहत 1650 मकान बनाए जाएँगे। हितग्राही भवनों का ऑनलाइन पंजीयन कर सकेंगे। योजना के तहत हाउसिंग बोर्ड द्वारा पचास हजार भवनों का निर्माण कर आवंटन का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। इस अवसर पर आवास और पर्यावरण मंत्री ओपी चौधरी ने कहा कि अटल विहार योजना के तहत आवासों का निर्माण गुणवत्ता के साथ किया जाएगा और जल्द ही यह योजना सभी जिलों में शुरू होगी।